पिलने लेक्षन में आम लोगों ने बात किया था लॉजिक गेट से को पर आज हम लोग बात करने वाले उन कोश्टन पर जो जैम्यान 2020 में लॉजिक गेट से पूछा गया है इन में से पहला कोश्टन है तो अब यह सी बात है यह तीनों तो हमें reversible operation देता नहीं तो second number is the correct option हम लोग एक बार चेक कर लेते कि second number क्यों होगा क्योंकि यह definite लिता है कि यह तो होगा नहीं अब यह ही होगा ही तो इसको हम लोग एक बार चेक कर लेते हैं तो अगर आप यहां से 0 signal भेजते हो तो यह 0 यह 0 और इसका जो बोडियन expression होता है वो a plus b का बार होता है तो 0 plus 0 0 तो यह convert कर देगा किसमें 1 में अगर हम यहां से 1 भेज हैं तो यह 1 और यह 1 तो 1 plus 1 1 हो जाएगा और फिर यह convert कर देगा किसमें 0 में तो आप अगर इसका true table देखा है तो यह हमारा input A है और यह output है तो अगर हम 0 बेज रहा है तो 1 मिल रहा है और अगर हम 1 मिल रहा है तो 0 मिल रहा है तो यह just उसका उल्टा हो रहा है ठीक है तो यह हमारा correct option कौन सा है second number अच्छा अगर यह सब समझने में आपको अगर कहीं कोई दिक्कत हो रही है तो पीछला lecture जरूर देख लाना वह description में मैंने link दे दि है second question 8 gen 2020 evening shift का है यानि second shift का है इसमें दिया गया है in the given circuit value of Y is और यह एक circuit दिया गया है जिसमें कई की मतलब डायोट से लगए हुए है ठीक है और यह हमारा output है ठीक है इसमें कई logic gate यूज किया गया है और यह हमारा 2 input है इसको हम लोग A कहते हैं और इसको B कहते हैं और यह हमारा output हुआ है और इसमें 4 option दिया हुआ है पहला option है will not execute ठीक है दूसरा option 0 and तीसरा option दिया हुआ है toggling between 0 and 1 मतलब switch करेगा 1 और 0 के बीच में and 4th option है 1 तो चलिए एक बार check करते हैं इसको तो यहां से 1 भेजा गया तो यह 1 मिलेगा और यह not gate है इसको convert कर देगा किसमें 0 में तो आगे भी 0 इसको मिलेगा और यह directly इससे connected है इसको भी 0 इसको भी 0 अब देखिए यह end gate है ठीक है अब इसको देखो तो यह 0 भेजागा है यह not gate है तो इसको convert कर देगा किसमें 1 में तो 1 into 1 कितना हो जाएगा 1 और not लगा हुआ है तो finally हमें क्या मिला 0 तो option number कौन सा 2 is the correct option मैंने पहले भी बताया था कि logic gate से बहुत ही simple question पूछाया था इसमें बहुत ही आसान सब question पूछाया था जिसको कि आप बहुत ही easy way में जवाब दे सकते हो लेकिन शर्त यह है कि जो basic fundamental चीज़ है जो हम लोग first video में पढ़े थे तो उनको अगर आप clear कर लेते हो वो सारी बातों को याद रखते हो